हेलो एवरीवन, मैं Vartika और स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। तो आज मैं मैथ के जो एनालिसिस करवाऊंगी, जो मैथ के क्वेश्चन पूछे गए हैं और जिस टॉपिक से पूछे गए हैं वो पूरा पूरा टॉपिक कंप्लीट करा रही हूँ, क्योंकि ऐसे ही क्वेश्चन आगे भी पूछे जाएंगे तो आप पूरा टॉपिक कंप्लीट करके जाइएगा। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ बिना टाइम वेस्ट करे। पहला टॉपिक है हमारा कि कोण में न्यून कोण क्या होता है। तो न्यून कोण, अच्छा इसमें मैंने वो क्वेश्चन भी इंक्लूड किए हैं जो आज पूछे गए हैं, ठीक है, तो आप अंत तक ज़रूर देखिएगा। और न्यून कोण क्या होता है, तो न्यून कोण वो कोण होता है जो जीरो से बड़ा होता है लेकिन नब्बे से छोटा होता है। फॉर एग्जांपल थर्टी डिग्री, तो थर्टी डिग्री जो आपका हो गया वो तीस डिग्री क्या हो गया, जीरो से तो बड़ा है लेकिन नब्बे से छोटा है, तो उसको बोलेंगे एक्यूट एंगल या फिर न्यून कोण। समकोण क्या होता है, समकोण नब्बे डिग्री जो खुद नब्बे डिग्री हो, यानी कि एकदम स्ट्रेट ऐसे करके, ठीक है, उसको बोलते हैं राइट एंगल। अब एक चीज़ बताइएगा, जो न्यून कोण होता है वो ऐसे थोड़ा सा टिल्ट होता है, यानी कि झुके हुए होते हैं इधर की तरफ, ठीक है। ये एक ट्रिक होती है पहचानने की, अगर आपके पास ऐसा कोई डायग्राम बन के आ जाता है तो वो न्यून कोण ही होगा, लेकिन अंदर वाला एंगल होना चाहिए वो। अब आता है अधिक कोण क्या होता है, तो अधिक कोण आपका नब्बे से बड़ा होता है लेकिन एक सौ अस्सी से छोटा होता है, यानी कि अगर मैंने कहा एक सौ दस कैसा कोण है, तो एक सौ दस is a obtuse angle, यानी कि अधिक कोण है। एक सौ दस, एक सौ बीस, एक सौ तीस, एक सौ अस्सी से बस कम हो, एक सौ अस्सी भी ना हो, ठीक है, तो उसको बोलते हैं ऑब्ट्यूज एंगल। अच्छा, एक सौ अस्सी वाला कोण कौन सा होता है, तो उसको बोलते हैं स्ट्रेट एंगल, ठीक है। स्ट्रेट एंगल जो एकदम सीधा सीधा जाता है उसको बोलते हैं स्ट्रेट एंगल, एक सौ अस्सी वाला, लेकिन वो मैंने यहाँ इंक्लूड नहीं किया क्योंकि इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अभी वृहत कोण ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, यानी कि रिफ्लेक्स एंगल क्या होता है, तो रिफ्लेक्स एंगल वो होता है जो एक सौ अस्सी से बड़ा होता है लेकिन तीन सौ साठ से छोटा होता है। फॉर एग्जांपल टू फोर्टी, ठीक है, टू हंड्रेड टेन, ठीक है, टू हंड्रेड, ये सारे एंगल कैसे हैं, रिफ्लेक्स एंगल है। अब इनको पहचानते कैसे हैं, उनके ऊपर क्वेश्चन कैसे आया है, यही देखिएगा। क्वेश्चन यहीं से आ, आता है कि आपको एक एंगल दे रखा है कि एंगल ए बी सी, ये था angle A B C is sixty degree, ठीक है, ये अंदर वाला सिक्सटी डिग्री दे रखा है, आपसे ए बी सी का ही रिफ्लेक्स पूछा गया है, तो सिक्सटी तो आपका नॉर्मल एक्यूट एंगल है ना, यानी कि न्यून कोण है। रिफ्लेक्स का मतलब है ये बाहर वाला है, ठीक है, तो रिफ्लेक्स कैसे निकालते हैं, तो उसकी एक ट्रिक होती है, बस थ्री सिक्सटी में से या अंदर वाला जो भी एंगल है उसको घटा दीजिए। रिफ्लेक्स कभी भी निकालने को कहा जाए तो अगर आपको अंदर वाला एंगल पता है तो तीन सौ साठ में से उसको घटा देंगे तो ये बाहर वाला एंगल पता चल जाएगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि ये जो कंप्लीट एंगल है ये टोटल एंगल तीन सौ साठ होता है, तो अगर ये अंदर वाला साठ है तो बाहर वाला तीन सौ ही तो होगा ना। तो इस तरीके से आपका रिफ्लेक्स एंगल वाला क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। I hope आपको समझ में आया होगा। तो आज एक क्वेश्चन पूछा गया था, पूरक कोण से पूछा गया, तो आ, आज पूरक कोण पूछा गया तो हो सकता है कल संपूरक कोण पूछा जाए, इसीलिए दोनों टॉपिक मैं कंप्लीट करा देती हूँ।
देखिए कॉम्प्लीमेंट्री एंगल यानी कि पूरक कोण क्या होते हैं, ऐसे दो कोण जिनका सम, जिनका योग 90 हो। देखिए कोई भी एक एंगल नहीं, यहाँ दो एंगल का पेयर होता है जिसका जोड़ने पर 90 आता हो। देखिए 30 और 60 जोड़ने पे 90 आ रहा है, च-, 45 45 जोड़ने पे 90 आ रहा है और 50 40 जोड़ने पे 90 आ रहा है। अब यहाँ से क्वेश्चन कैसे आता है, क्वेश्चन आता है कि 70 का पूरक बताइए, यानी कि 70 में ऐसा क्या जोड़े ये कि ये पूरक कोण बन जाए। तो 70 में कितना जोड़ेंगे, 20 जोड़ेंगे ना। तो आप इसके लिए ट्रिक क्या होती है कि 70 का जब पूरक निकालना होता है तो हम 90 में से घटा देते हैं, ठीक है। 90 में से जो भी जिसका भी पूरक पूछा जा रहा है उसको घटा देते हैं। तो 90 में 70 घटाया, 20 आ गया। अब हमको, मुझे कमेंट कर आप बताइएगा कि 35 का पूरक कोण क्या होगा। ऑब्वियसली 90 में से घटा दीजिए, आंसर आ जाएगा। अगला है सप्लीमेंट्री। तो क्या आज पूरक से पूछा गया तो हो सकता है कि आगे संपूरक से पूछा जाए। तो सप्लीमेंट्री एंगल क्या होते हैं, यानी कि संपूरक कोण क्या होते हैं, ऐसे दो कोण जिनका योग 180 हो, जैसे 120 और 60, 100 और 80। ये देखिए ये दो का सेट होता है ना, जिनका सम कितना हो, 180 हो। अब यहाँ से क्वेश्चन भी ऐसे आता है कि 130 का संपूरक बताइए, तो 130 में कितना जोड़ें कि ये संपूरक बन जाएगा, 50 जोड़ेंगे। कैसे निकाला मैंने, 180 में से 130 घटा दिया, ठीक है। अब 90 का आप कॉम्प्लीमेंट बताइएगा, बहुत ही सप्लीमेंट बताइएगा, बहुत ही ईजी सा है ये तो। एक क्वेश्चन प्रतिलोम से आज पूछा गया है, तो प्रतिलोम मैं आपको दोनों तरीके के प्रतिलोम बता देती हूँ। एक होता है योज्य प्रतिलोम, एक होता है गुणात्मक प्रतिलोम। तो देखिए एडिटिव इनवर्स को ही योज्य प्रतिलोम कहते हैं या फिर योग प्रतिलोम भी कहते हैं, ठीक है, योग प्रतिलोम कहते हैं। आप इंग्लिश वाले पे ज़्यादा ध्यान दीजिए क्योंकि इंग्लिश में इसके कई नाम नहीं होते हैं, हिंदी में कई नाम बना देते हैं, ये मैं शुरुआत से कहते आ रही हूँ। अच्छा, पेडागॉजी के लिए आप केवल मेरे प्लेलिस्ट बनी हुई है, केवल उतना देख करके जाएंगे आपका हो जाएगा, क्योंकि देखिए वैन हीले, न्यूमैन्स का एनालि-, त्रुटि विश्लेषण सिद्धांत, वहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं, वो मैंने ऑलरेडी कवर करा हुआ है। छोटी छोटी वीडियो है, 5 से 10 मिनट की वीडियो है, अंत तक देख लेंगे, आपका हो जाएगा, कंफर्म है, मैं गारंटी ले रही हूँ, ठीक है। तो अब देखिए एडिटिव इनवर्स कैसे निकालते हैं, जैसे 5 का एडिटिव इनवर्स निकालना है तो जस्ट साइन बदल देना है, सिर्फ साइन बदलना है, याद रखिएगा। 5 का कितना हो जाएगा, माइनस पाँच। ये अगला क्वेश्चन है, माइनस का सिक्स बाई सेवन है तो इसका एडिटिव इनवर्स कितना हो जाएगा, सिक्स बाई सेवन। माइनस है तो प्लस है तो माइनस। अब मुझे ये कमेंट करके बताइएगा कि इसका क्या होगा। चलिए मैं बता देती हूँ, कितना ही कमेंट करेंगे यहाँ पे। अच्छा देखिए माइनस माइनस कितना होता है, प्लस, यानी कि क्वेश्चन इनडायरेक्टली आपसे प्लस का 3 का ही एडिटिव इनवर्स पूछ रहा है, और 3 का एडिटिव इनवर्स क्या होता है, माइनस तीन होता है। सिर्फ उलझाने वाला क्वेश्चन है, हालांकि इस तरीके का क्वेश्चन पूछा नहीं गया है, क्वेश्चन इजी ही पूछे जाते हैं, लेकिन आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए मैंने क्वेश्चन डाला है।
अब देखिए मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, अब इसके कई नाम हैं, ठीक है। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स या रेसिप्रोकल भी इसको बोलते हैं, या गुणात्मक प्रतिलोम भी बोलते हैं, या व्युत्क्रम भी बोलते हैं। तो इंग्लिश में आप याद रखिएगा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स या रेसिप्रोकल। तो इसमें क्या होता है, इसमें पलट देते हैं, इसमें साइन नहीं बदलते, फिर से साइन जो है एज it is वही बना रहेगा। साइन केवल एडिटिव इनवर्स में बदलते थे, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में केवल पलट देते हैं। यानी कि सात को अगर पलटेंगे, देखिए कोई भी नंबर अगर ऐसे लिखा है तो उसके नीचे वन माना जाता है, तो अब इसको जब पलटेंगे तो क्या बनेगा, वन बाई सेवन बनेगा कि नहीं बनेगा, तो ये आंसर हो गया। यहाँ दे रखा था माइनस का एट बाई नाइन, तो इसको पलट दिया मैंने, उल्टा कर दिया, तो क्या आ गया, माइनस का नाइन बाई एट आ गया। यहाँ तक क्लियर। अब देखिए एक भिन्न से क्वेश्चन पूछा गया है, कौन सी भिन्न छोटी या बड़ी है, उसको मैं ट्रिक से बताऊंगी। उसके अलावा एक क्वेश्चन पूछा गया है आपका, आ, एक मिनट, उसके अलावा आपका यूनिट कन्वर्जन से क्वेश्चन पूछा गया है। तो यूनिट कन्वर्जन के ऊपर मैंने शॉर्टकट ट्रिक बना रखी है, मैं, वही मैथ्स की जो प्लेलिस्ट में आप जाएंगे मैं डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, आपका सब कवर हो जाएगा। तो देखिए भिन्न के बारे में थोड़ा इंट्रो ले लेते हैं। भिन्न में जो ऊपर लिखा होता है उसको अंश बोलते हैं, नीचे वाले को हर बोलते हैं। इंग्लिश में न्यूमरेटर, नीचे डिनोमिनेटर। अब प्रॉपर इम्प्रॉपर भिन्न क्या होती है, क्योंकि यहाँ से प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछा गया था कि डेफिनेशन से क्वेश्चन था। तो प्रॉपर भिन्न वो होती है जिसका अंश छोटा होता है। जैसे देखिए यहाँ ऊपर चार छोटा है ना पाँच से, अंश छोटा होता है हर से, ये देखिए नौ छोटा है ना तेरह से, तो इसको बोलते हैं प्रॉपर भिन्न। अब इम्प्रॉपर भिन्न क्या होती है, जिनका अंश बड़ा होता है हर से, यानी कि अंश का मतलब न्यूमरेटर, ठीक है, इंग्लिश वाले ध्यान देंगे, न्यूमरेटर और इसको डिनोमिनेटर। देखिए न्यूमरेटर बड़ा है ना डिनोमिनेटर से, यहाँ पे भी न्यूमरेटर बड़ा है डिनोमिनेटर से। अब होता क्या है कि जो मिक्स फ्रैक्शन होता है वो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन के ही बनते हैं। देखिए अगर मुझे इसको मिक्स फ्रैक्शन बनाना था तो मैं क्या करूँगी, पाँच से डिवाइड किया तो फाइव वन जा फाइव और ये वन, तो इसको लिखने का तरीका क्या होगा, वन कम one whole one by five, यानी कि पाँच एकम पाँच और एक छः, छः बटा पाँच बन रहा है कि नहीं बन रहा है, ठीक है। तो ये सात सही एक बटा पाँच हो गया, दो सही एक बटा तीन, दो सॉरी चार सही दो बटा तीन हो गया, ये हो गया मिक्स फ्रैक्शन। अभी I hope आपको समझ में आया होगा, अगर आ, कोई दिक्कत है तो आप कमेंट कर सकते हैं। अब यहाँ से मैं ट्रिक बताती हूँ, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन हर बार पूछा गया और इस बार भी पूछा गया है कि सबसे बड़ी और सबसे छोटी भिन्न कैसे पहचानेंगे। तो सबसे बड़ी, जैसे मान लीजिए क्वेश्चन था, ये मैंने क्वेश्चन दे रखा है seven upon eleven, eight by thirteen, nine by fourteen, eleven by fifteen. अब हम सबसे पहले करते क्या है इस ट्रिक में, सबसे पहले हमको डिफरेंस निकालना होगा। तो देखिए सात और ग्यारह का डिफरेंस कितना हुआ, चार हुआ। आठ और तेरह का डिफरेंस यानी कि घटा मतलब अंतर कितने का है, पाँच का है। चौदह में से नौ गया, पाँच बचा, पंद्रह में से ग्यारह गया, चार बचा। जितना भी मैंने डिफरेंस निकाला है इसको उठा के एलसीएम कर लेंगे। इसको उठा के मैंने किया एलसीएम, देखिए मैंने एलसीएम करके दिखाया है यहाँ पे, तो एलसीएम आया हमारा बीस, ठीक है। एलसीएम करना तो आता ही होगा आप लोगों को, नहीं आता तो बताइएगा, उस पर वीडियो बना दूंगी। तो यहाँ पे ये आ गया बीस। अब हम करते क्या है, जो भी हमारा दे रखा है बारी बारी से, सात का सात लिखा, बटे में ग्यारह को हटा देते हैं, ग्यारह की जगह क्या कर देंगे, चार कर देंगे, ग्यारह की जगह चार कर देंगे, ठीक है। और फिर उसको इंटू करा देंगे जो भी आपका एलसीएम आया है। सात बटा ग्यारह गुण, सात बटा चार गुणे बीस, आठ बटा पाँच गुणे बीस, नौ बटा पाँच गुणे बीस और ग्यारह बटा चार गुणे बीस। इतना किया। I hope आपको समझ में आया होगा कि आपको जो अंश दे रखा है वो लिखा, नीचे जो भी अंतर था वो लिखा, इनटू में जो एलसीएम आया था वो लिखा, सबको मैंने ऐसे लिख लिया, लिख लिया। अब हम मैं इसको काट दूंगी, सात से काटा पाँच, तो सतों पच्चीस पैंतीस, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, पाँच से काटा चार, एट फोर थर्टी टू। इसी तरह सबको काट लिया। नीचे वाले से कोई भी मतलब नहीं है, डिनोमिनेटर से कोई भी मतलब नहीं है, अगर आपको बड़ी और छोटी सिर्फ पता करना है तो। तो मैंने इस तरह कर लिया। अब बताइए यहाँ सबसे बड़ा नंबर आपको कौन सा दिख रहा है? ऑब्वियसली 55 सबसे बड़ा दिख रहा है ना, तो 55 सबसे बड़ा दिख रहा है, इसका मतलब ये यही 55 जिस जिसका आया है, 55 लास्ट वाले का आया है ना, तो यही सबसे बड़ी आपकी भिन्न हो गई। और 32 आपको सबसे छोटा दिख रहा है, इसका मतलब ये दूसरी वाली सबसे छोटी भिन्न हो गई, यानी कि सबसे बड़ी भिन्न आपकी ये हुई, क्योंकि इसका आंसर 55 आया था और इसका आंसर 32 आया था, तो ये सबसे छोटी हो गई। अब यहाँ से आप ऐसा भी कर सकते हैं, अगर आपको बढ़ते हुए क्रम में या घटते हुए क्रम में क्वेश्चन आता है कि असेंडिंग या डिसेंडिंग में आता है, तो आप अरेंज कर लेंगे आसानी से, क्योंकि सबसे बड़ा आपका ये वाला था, फिर ये वाला होगा, फिर ये वाला भिन्न होगा, फिर ये वाला भिन्न होगा। तो I hope आपको समझ में आया होगा। एक बार इस क्वेश्चन को लिख रिवाइज करिएगा, फिर अपने आप एक क्वेश्चन लेकर के रिवाइज करिएगा, आपको ट्रिक अच्छे से याद हो जाएगी। तो तब तक के लिए देखते रहिए, मैं अभी ईवीएस का भी एनालिसिस पे बेस्ड वीडियो बनाऊंगी जिस टॉपिक से पूछे गए हैं। Thank you for watching my video.